मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष दो हज़ार पच्चीस में nirjala ekadashi kab hai, जानिए दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और एकादशी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को nirjala ekadashi कहा जाता है। इस व्रत में पानी पीना वर्जित होता है, इसलिए इसे nirjala ekadashi कहा जाता है। इस दिन निर्जल व्रत करते हुए भगवान विष्णु की आराधना की जाती है। इस व्रत को करने से एकादशी व्रत का पुण्य फल प्राप्त होता है। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को करने से सभी प्रकार के सांसारिक पापों से मुक्ति मिलती है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, nirjala ekadashi के दिन नहाने के बाद सबसे पहले घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करनी चाहिए। फिर भगवान विष्णु का गंगा जल से अभिषेक करने के बाद फूल और तुलसी पत्र चढ़ाना चाहिए। इसके बाद भगवान विष्णु को सात्विक चीज़ों का भोग लगाना चाहिए और अंत में आरती करते हुए nirjala ekadashi vrat की katha पढ़नी चाहिए और फिर भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष दो हज़ार पच्चीस में nirjala ekadashi छह जून दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। एकादशी तिथि शुरू होगी छह जून दो हज़ार पच्चीस को रात्रि दो बजकर पंद्रह मिनट पर। एकादशी तिथि खत्म होगी सात जून दो हज़ार पच्चीस को सुबह चार बजकर सैंतालीस मिनट पर। nirjala ekadashi व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है सात जून दो हज़ार पच्चीस को दोपहर एक बजकर तिरालीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। यानी व्रत पारण करने की कुल अवधि है दो घंटे छियालीस मिनट।